नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये वीडियो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रिक्स पे है। इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही उपयोगी ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ, इसलिए आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है। कई बार ऐसा होता है कि कई चीज़ें हमें सीज़न में मिलती हैं, उसके बाद वो हमें नहीं मिलती। जैसे मेथी हो गई, धनिया हो गया, अदरक हो गई। तो ये चीज़ें हम कैसे स्टोर करके पूरे साल भर यूज कर सकते हैं, इस पर ही मैंने आज ये वीडियो बनाया है। I just hope आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आए। तो आइए फिर वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात आती है अदरक की। अदरक की चाय पीना किसको पसंद नहीं होता, सभी की ये फेवरेट होती है। गर्मियों में भी चाय तो लगभग हर घर में बनती ही है, लेकिन जैसे जैसे गर्मियाँ आती जाती हैं अदरक मार्केट से गायब हो जाती है और मिलती भी है तो बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है। इस टाइम पे मार्केट में चालीस पचास रुपये किलो में खूब सारी अदरक मिल रही है। तो अब बात आती है कि इसको हम कैसे स्टोर करें। तो आइए फिर मैं आप सबको बता देती हूँ। सबसे पहले आप अदरक को अच्छे से धो लें और उसको सुखा लें। उसके बाद इसके पतले पतले इस तरह से आप स्लाइसेज कर लें। अगर आप इस तरह से पतला पतला इसको नहीं काटना चाहते तो आप इसको कद्दूकस से ग्रेट भी कर सकते हैं। बहुत आसानी से ये कट भी जाती हैं, लेकिन ध्यान रखिए आपको पतले पतले स्लाइसेज करने हैं। सूख तो ये मोटी काटने के बाद भी जाती है, लेकिन उसमें ज़्यादा लंबा टाइम लगता है। और इस तरह से अगर आप इसको पतला पतला काटेंगे तो दो दिन में ही बहुत ही बढ़िया तरीके से सूख के तैयार हो जाएगी। ये मैंने 500 ग्राम अदरक ली है और देखिए इसको सारी को काट लिया है। अदरक तो हमारी कट गई है। ये कुछ मैंने मिर्चें ली हैं जो सब्जी के साथ आती हैं या फिर ऐसे भी हम हरी मिर्च ले आते हैं और ये बाद में लाल हो जाती है। तो अब हम इनका क्या करें, आप चाहें तो इनको ऐसे ही किसी भी एयरटाइट डब्बे में भर के सुखा के रख सकते हैं। किसी भी सब्जी के छोंक में, कढ़ी में या दाल में ये काम आ जाती है। लेकिन आज हम इसके बनाएंगे चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स भी बहुत सारी रेसिपीज़ में यूज होते हैं, जैसे पिज़्ज़ा की पिज़्ज़ा है या फिर ब्रेड की कोई रेसिपी है या फिर कोई पापड़ है। तो आप इस तरह से इसको छोटा-छोटा काट के किसी भी बर्तन में एक दिन के लिए इस तरह से सुखा दें और हमारे बहुत ही बढ़िया चिली फ्लेक्स बनके तैयार हो जाएंगे। मार्केट से चिली फ्लेक्स भी बहुत ज़्यादा महंगे आते हैं, लेकिन हमें मार्केट से क्यों लेने, हम इनको अपने घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।
इस तरह से छोटा छोटा काटने के बाद ये और भी जल्दी सूख के तैयार हो जाएँगे। सारी मिर्चों को हमें इसी तरह से काट लेना है। अदरक को हमने पहले स्लाइसेस करके रख दिए हैं और ये हमने अपनी मिर्चें भी काट ली हैं। अब अदरक को सुखाने के लिए हम किसी बड़े बर्तन का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास कोई बड़ी पराती वगैरह नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट कपड़े पे भी सुखा सकते हैं या फिर दो तीन प्लेटों में अलग अलग डाल के भी सुखा दें। इस तरह से ये जल्दी सूखेगी और अलग अलग इसके स्लाइसेज रहेंगे तो सूखने में इसे आसानी रहेगी। मिर्चें भी हमने काट ली हैं। और देखिए, दो से तीन दिन के बाद हमारी अदरक बिल्कुल सूख के तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं। बहुत बढ़िया से ये सूख गई है, अपने घर पे हमने इसको सुखाया है। अब हम इसका पाउडर बनाएँगे। बहुत आसानी से ये पाउडर भी बन जाता है। आप इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लें। अगर आपके पास मिक्सी का जार नहीं है तो आप ये काम उखली मूसली में भी कर सकते हैं या फिर सिलबट्टे पे भी आप इसको पीस सकते हैं। और इस तरह से एक बार पीसने के बाद हम इसको छानेंगे, जिससे अगर कोई मोटे चंक्स रह गए तो हम उसे दोबारा पीस सकते हैं। बहुत ही बढ़िया हमारी देखिए पाउडर बनके तैयार हो गया है अदरक का। ये भी मार्केट में बहुत महँगा मिलता है, लेकिन हम अपने घर पे हम इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और ये इतना बढ़िया बनता है, इसकी इतनी अच्छी खुशबू है, बिना मिलावट का ये बनके तैयार हो गया है। देखिए, छानने से अगर इसमें कोई रेशा होगा तो वो भी निकल जाएगा और एकदम महीन हमारा बारीक पाउडर अदरक का बनके तैयार होगा, जिसे हम सौंठ भी कहते हैं। और इसकी चाय बहुत ही बढ़िया लगती है। आप इसको एक बार बना के रखें और पूरी गर्मियों में चाहे आपको किसी मसाले में इसका यूज़ करना हो या फिर चाय बनानी हो, आप इसको निकालें और यूज़ कर लें। इस तरह से हमने इसको दो बार छान के फिर से पीस लिया है। और अब ये बिल्कुल छोटे छोटे देखिए रेसे बच गए हैं। इसको आप चाहें तो चाय पत्ती के डब्बे में डाल के रख दें, जिससे इसकी खुशबू चाय पत्ती में भी हो जाएगी और आपको अलग से इसको डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए अब ऊपर ये सिर्फ रेसे रह गए हैं। पाउडर हमारा छन के बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया हमारा महीन पाउडर बना है। इसको आप खांसी में भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी शहद में थोड़ी सी अदरक का ये पाउडर मिला के आप रात को खा के सो जाइए। खांसी में भी ये बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। इसको बच्चे या बड़े कोई भी यूज़ कर सकते हैं।
एक पिंच आप सौंठ का ये पाउडर लीजिए और आधी चम्मच शहद में मिला के आप इसे रात को खा लीजिए। अगर आपका गला भी ख़राब है तो वो भी बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। पाउडर हमारा बन गया है सौंठ का और हमने इसको अपने घर पे बनाया है। देखिए कितना बढ़िया बनाया। अब आप इसको किसी भी एयर टाइट डब्बे में भर के फ्रिज में रख लीजिए। फ्रिज में रखने से होता क्या है कि इसकी जो फ्रेगरेंस है, जो इसकी खुशबू है, वो ऐसे की ऐसी बनी रहती है। चाहे आप कितने भी टाइम तक इसको रखे रखें, फ्रिज में ये एकदम फ्रेश वाली फीलिंग आती है। जब भी आपको इसको यूज करेंगे आपको लगेगा ये बिल्कुल फ्रेश है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसको डब्बे में डाल के फ्रिज में ही रखें। और इधर जो हमने अपनी मिर्चें सुखाई थी, देखिए वो भी तैयार हो गई हैं। अब अगर आपको इसमें बीज थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं तो आप इनको निकाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे बीज समेत आप थोड़ा सा दरदरा सा पीस लें, क्योंकि अभी हमें थोड़ा सा मोटा मोटा लग रहा है। तो मिक्सी में अगर हम इसको एक बार चला लेंगे तो बहुत ही बढ़िया एकदम मार्केट वाले हमारे चिली फ्लेक्स बनके तैयार हो जाएँगे। अब आप इसको दो सेकंड के लिए मिक्सी में चला लें। बहुत ज़्यादा देर तक आपको मिक्सी को नहीं चलाना है, नहीं तो मिर्च का पाउडर बन जाएगा। हमें इसका चिली फ्लेक्स बनाना है, इसलिए सिर्फ एक बार हम मिक्सी को घुमाएंगे और हमारे बहुत ही बढ़िया चिली फ्लेक्स बनके तैयार हो जाएंगे। ये देखिए कितना आसान है चिली फ्लेक्स घर पे बनाना। इसको भी आप किसी भी डब्बे में भर के महीनों सालों जितने दिन चाहें यूज कर सकते हैं। और देखिए इसको बनाना भी कितना आसान है, कितने बढ़िया ये बनके तैयार हुए हैं। तो आप किसी भी डब्बे में भर के रख सकते हैं, चाहे आप फ्रिज में रखें चाहे बाहर रखें। अब जब भी आपको पिज़्ज़ा बनाना हो, ब्रेड पिज़्ज़ा बनाना हो या फिर चाहे कोई पापड़ी बनाएं, फटाफट इनको निकालिए और यूज कर लीजिए। तो बढ़ते हैं हम अपनी तीसरी ट्रिक्स के तरफ। यह है इमली का पल्प। इमली का पल्प बहुत सारी रेसिपीज़ में यूज होता है, जैसे हमें गोलगप्पे बनाने हैं तो उसके पानी के लिए, सांभर बनाना है उसके लिए, या फिर कई बार इमली का खट्टा मीठा पानी भी हमारा पीने का दिल कर जाता है।
तो इमली हमारे पास हर टाइम उपलब्ध नहीं रहती, लेकिन जब हम इमली की चटनी बनाते हैं तो हम खूब सारी इमली मार्केट से लेके आते हैं। तो अब इसको स्टोर कैसे करें, ये मैं आपको बताती हूँ। ये हमने नीचे पूरा पल्प बना लिया है चटनी के लिए और ये देखिए अभी वेस्ट हमारे पास बच गया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको मिक्सी में बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। पल्प हमने साइड में उठा के रख दिया है और ये जो हमारे पास वेस्ट बच गया था उसमें हमने पानी डाल के इसको बिल्कुल बारीक कर लिया है। अब इसको आप अच्छे से छान लें और छानने के बाद अब हम इसका क्या करेंगे? अब हम इसको फ्रिज में जमने के लिए रखेंगे। इस तरह से किसी भी आइस ट्रे में आप इसको जमा के रख दें और जब भी आपको इमली यूज़ करनी हो, आप फटाफट से क्यूब्स निकालिए और यूज़ कर लीजिए। तो देखिए कितना आसान हो गया है अब आपके लिए इमली का पल्प स्टोर करना। आपको बार बार मार्केट जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब आप चाहे गोलगप्पे बनाएँ, चाहे सांभर इडली, इसको फटाफट से निकालिए और यूज़ कर लीजिए। अब बारी आती है कसूरी मेथी की। तो ये मेथी देखिए हमने अपने घर पे बनाई है। इसका कलर आप देख सकते हैं, मार्केट वाली मेथी से कितना बढ़िया है और खुशबू भी इसकी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके लिए आपको बहुत कुछ नहीं करना है। ये हमने सर्दियों में ली थी मेथी और तीन चार दिन के लिए इसको हमने छाया में सुखाया था। तीन चार दिन छाया में सुखाने के बाद आप इसको एक दिन हल्की सी धूप दिखा दें और उसके बाद किसी भी टिश्यू पेपर में डाल के या फिर किसी एयर टाइट डब्बे में भर के आप इसको फ्रिज में रख दें। फ्रिज में इसका कलर सालों साल ऐसा ही ग्रीन बना रहेगा, ये ऐसी ही क्रिस्पी रहेगी, इसकी खुशबू बिल्कुल फ्रेश रहेगी। मार्केट वाली जो मेथी आती है वो पीली पीली आती है, ना उसमें बहुत ज़्यादा खुशबू भी होती है। और ये हमने घर पे बनाई है। देखिए कितनी अच्छी हमारी मेथी बनी हुई है। अब इससे चाहे आप पराठे बनाएँ या फिर किसी सब्ज़ी में यूज़ करें। ये हमने हरी मेथी सुखाई थी घर पे। मेथी को हमने इस तरह से पत्तों पत्तों को तोड़ लिया था, उसके बाद इसे अच्छे से धोया और चार पाँच दिन के लिए इसको सुखा लिया। कसूरी मेथी बनाने के लिए आपको ध्यान रखना है, डायरेक्ट आपको मेथी को धूप में नहीं सुखाना है। कम से कम दो तीन दिन तो आप इसको छाया में ही सुखाएँ। बीच बीच में इसमें आप हाथ डालते रहें जिससे कि ये ऊपर नीचे से बहुत अच्छे से सूखे, इसमें फंगस ना लगे।
बिल्कुल इसी तरीके से आप धनिया भी सुखा सकते हैं। धनिया को भी आप अच्छे से धो के उसका पूरा पानी साफ़ करके उसे छाया में सुखा लें और सूखने के बाद उसको भी आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। घर पे सुखा के जो हम मेथी तैयार करते हैं, उसकी जो एक सबसे ख़ास बात है वो यही है कि उसमें बिल्कुल किरकिर नहीं होती, मिट्टी नहीं होती, क्योंकि हम इसे अच्छे से दो तीन बार पानी से धो के उसके बाद इसे सुखाते हैं। मार्केट से जब भी आप मेथी लेके आए होंगे, आपने कई बार नोटिस किया होगा कि सब्ज़ी में भी कई बार किरकिर आ जाती है। अगर हम उसके पराठे बनाते हैं तो उसमें भी कई बार किरकिर आती है, वो इसी वजह से आती है कि वो मेथी को धोते नहीं हैं। तो देखिए हमने अपने घर पे मेथी धो के सुखाई और साथ ही साथ धनिया भी, और सारी ही चीज़ें बहुत बढ़िया से देखिए तैयार भी हो गई। तो मैं तो वही ऐसे ही करती हूँ। I hope आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। आप भी इसी तरह से धो के बढ़िया से इनको सुखाइए और पूरे साल पराठों में, सब्जी में जैसे मर्ज़ी आपको यूज़ करना हो आप कर लीजिए। तब आपको गर्मियों में भी बिल्कुल दिक्कत नहीं होने वाली है कि हमारे पास मेथी नहीं है या फिर धनिया नहीं है। ये थोड़े से मैंने कड़ी पत्ते भी देखिए सुखाए हुए हैं। कड़ी पत्ते भी कई सारी रेसिपीज़ में यूज होते हैं, जैसे हमें ढोकला बनाना हो उसके तड़के के लिए, पोहा के लिए, कढ़ी के लिए, तो वो भी बहुत आसान है। आप अपने घर पे इनको सुखा के फ्रिज में रख दें। और मैं आपको बार-बार दिखा रही हूँ, देखिए इनका कलर भी कितना अच्छा है सभी चीज़ों का। तो अब से आप भी अपने घर पे ये ज़रूर फॉलो कीजिए। I hope आप सबको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। आज का हमारा ये बढ़िया सा वीडियो आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें।